हाई गाईज दिस वीडियो अप इंस्टॉलिंग टॉप बॉक्स ओन बजाद पुलसर एंटुफिफ्टी एंट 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 सिक्स्टी हमने अभी अभी एक टॉप रैक पचेस किया है जो कि स्टॉप ब्रैंट का है मुझे सिस्टॉफिफ्टी का पड़ा बट ये टॉप रै है कि लगाने के लिए ग्राइं को क्रे मुफ कर रहे है ग्राँ रिमूफ करके वह अंदर लेके जाएंगे शेरा ब्र Own Drive को उसके जो होल्स है उसपोस के अगेंक्स्ते एक लोहे की पत्ती कट करेंगे कम से कम चार से पांच मिम की पत्ती होती है ताकि वो आपके टॉप बाउक्स और उसमें समान का लोड जेल पाए अभी भया अंदर जा रहे हैं आप उसमें देख सकते हो कि क्लियर्ली वो अब सामने जो होल दिख रहा है वो उस होल को ड्रिल कर करने जा रहे हैं लोहे की पत्ती पर यहां पर ड्रिलिंग चल रही है उसकी ताकि फाइनली कट हो ड्रिल हो सौरी अब इसी लोहे की पत्ती को हम कट करेंगे अपने बाइक के हिसाब से बस यह दिमाग में रखते हुए कि हम कोई भी लोहे का पार्ट हमारा फाइबर बॉड की शाप न रह जाए और हमारे फिलियन राइडर को लगे ना अब इसकी हम प्रॉपरली वेल्डिंग करा लेंगे सारे फिट्मेंट की फिट्मेंट की फिट्मेंट की फिटिंग हम लोग कराने से पहले एक बार उसको भाइक पर चेक जरूर कर लेते हैं ताकि वह राइट की कोस्ट 110 रुपीज पड़ी थी फैब्रिकेटर ने सिर्फ 200 रुपीज लिया है इसका अभी मैं आपको इसको बाइक पे लगा के दिखा देता हूं कि यह कि इतना फाइन फिटिंग करी गई है कि वह लग रहा है कि इसी बाइक का टॉप रैक है ना स्ट्रेट अबे गो ट इसके अंदर इसकी फिटिंग्स आती है एक रबर माटिंग आती है कि कुशन आता है जो पीलियन बैकरेस्ट पिलियन के लिए हैं बैकरेस्ट का काम करेगा और एक स्टर्स का की चेन अभी इसको इंस्टॉल कराते हैं इस वक्त बजाज में मेरी टॉप बॉक्स इंस्टॉल हो रहा है यह पॉजिशन है जहां कुशन लगाते हैं फिलियन के लिए टॉक्स यह डॉक्यमेंटेशन है लेविट देस इस मैटिंग काफी अच्छे मटीरियल की है यहां पर रखी जाती है अंदर नीचे जो कि हमारे स् फिटिंग हो गई है और यह फाइनल लोग है बाइक का आप लोग देखिए और पताएए कैसा आगा आप लोग को वीडियो